Hello Friends, इस वीडिया में हम डिस्कूस करेंगी POC का अपयोग किन कंडिशन में किया जाता है? POC को कैसे लगाना चाहिए और POC कि वजे से क्या side fact हो सकते हैं? और ये डिस्कूस करेंगी POC को लगाते हैं मैं क्या-क्या सावधाने रखने चाहिए? और किन कंडिशन में पीगलो क्रीम को लगाना रिक्वेनिट नहीं होता है पीगलो क्रीम का अपयोग चेरे परदाग दबों, निसान वैजायों को टाने के लिए किया जाता है आँखों के नीचे काले गेरे होने पर याने आँखों के नीचे डार्क सर्कल्स होने पर भी पीगलो क्रीम का उप्योग किया जाता है पीगलो क्रीम तउचा परदाग दबों वे डार्क स्पोर्ट्स को अटा कर तउचा के रंगो साफ और गोरा करती है इसके अलावा डरमेटाइटिस और मिलाजमा की समस्या होने पर भी पीगलो क्रिम का उप्योग किया जाता है मिलाजमा होने पर तौचा पर डारक लर के पेच हो जाते हैं जो शरीर में हॉर्मोन और बदलाओ या सुरज की दूप की व dissert से भी हो सकते हैं मिलाजमा की समस्या सबसे अधिक महिलाओं में होती है लेकिन मिलाजमा की समस्या पूर्सम में भी हो सकती है पीगलो क्रीम का उप्योग महिलाओं अप्रूस दोनों ही कर सकते हैं पीगलो क्रीम के अंदर salt composition, hydropunon, momitason और tritinoin होता है अब आपको पीगलो क्रीम को कैसे लगाना recommended होता है पीगलो क्रीम को दिन में एक बार रात को सोने से पहले लगाना recommended होता है अगर आपको पीगलो क्रीम को चेहरे पर लगाना है तो आपको पीगलो क्रीम को लगाने से पहले अपने चेहरे को पानी की मदद से अच्छी तरह से दो लेना चाहिए और उसके बाद आपको अपने चेहरे को एक साप कपड़े की मदद से साफ कर लेना चाहिए चेहरे को अच्छी तरह साफ करने के बाद पीगलो क्रीम की एक पतली लेयर अफेक्टिड एरिया पर लगाने चाहिए पीगलो क्रीम को एक उंगलिक मिदत से हलके आज से फैला कर लगाना चाहिए और पीगलो क्रीम को जदा रगड कर नहीं लगाना चाहिए पीगलो क्रीम को आँख, मूँ और ना के किनारे के पास लगाना recommended नहीं है इसलिए पीगलो क्रीम को आँख, मूँ और ना के किनारे के पास नहीं लगाना चाहिए अब आण डिस्कूस करें कि पीगलो क्रीम को लगाते से में क्या-क्या साथ दाने रखने चाहिए और किन कंडिशन में पीगलो करीम को लगाना रिक्वेंडिन नहीं होता है जब तक आप पीगलो करीम को लगा रहे हैं तब तक आपको दिन के समय में सुरुज की दूप में जाने से बचना चाहिए क्योंकि पीगलो क्रीम की विज़े से तवचा दूप के परती बहुत ज़्यादा समय दिन शील हो जाती है और जिसक विज़े से सन बरन होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है अगर आपको किसी करण वस दूप में जाना है पड़ता है तो आपको सुरुज की दूप से बचने के लिए अपने चेहरे पर संस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए या आप दूप से बचाव करने के लिए अम्रेला यानि छत्ते का इपरियोग कर सकते हैं लगातर आठ सकता से देख पीगलो क्रीम को लगाना रिक्वेंडिड नहीं है इसलिए आठ सकता से देख पीगलो क्रीम को डोक्टर की सला के बिना नहीं लगाना चाहिए पीगलो क्रीम को किवलात के समय ही लगाना रिक्वेंडिड है इसलिए आपको पीगलो क्रीम को दिन आँखों के आसपास नहीं लगाना चाहिए क्योंकि पीगलो क्रीम के अंदर steroid होता है और पीगलो क्रीम को बार-बार या लंबे समय तक आँखों के नीचे लगाने से आँखों में cataract या glukoma हो सकता है इसलिए लंबे समय तक या बार बार आपको पीगलो क्रीम को आंखों के नीचे या आँखों के आसपास नहीं लगाना चाहिए। अगर आपको P-Glo Cream या इसके किसी भी इंग्रेडियनेट्स अलर्जी है तो आपको P-Glo Cream को नहीं लगाना चाहिए और इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए अब एंडिस्क्यूस करें कि P-Glo Cream की विज़े से क्या side effect हो सकते हैं P-Glo Cream की side effect में तवचम जलन, इरिटेशन, खुजली या रेडनेस हो सकती है अगर आपको P-Glo Cream को लगाने के बाद तवचम जलन, इरिटेशन, खुजली या रेडनेस ज़्यादा होती है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से प्रामस लेना चाहिए P-Glo Cream को लंबे समय तक यानि कई में नो तक लगाने से तवचा पतली हो सकती है और स्किन का कलर डार्क भी हो सकता है इसलिए बार-बार बिना डॉक्टर की सला आके P-Glo Cream को नहीं लगाना चाहिए और P-Glo Cream को केवल उतने समय के लिए ही लगाना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने P-Glo Cream को लगाने के सला दी है कुछ लोगों में P-Glo Cream को लगाने के बाद तवचा के एक पतली लेयर पपड इबन कर उतर सकती है पीगलो क्रीम को लगाने के बाद ताउचा में टेंपरेली तोर पर सूखापन भी हो सकता है अगर आपको पीगलो क्रीम को लगाने के बाद ताउचा में सूखापन जादा होता है तो आपको सुबह उठने के बाद अपने चेहरे को दो लेना चाहिए और उसके बाद वैसलीन, एको एनेम अस्चोराजर क्रीम लगानी चाहिए अब आपने डिस्कुस करें कि क्या गरवती मेलाओं वोस्तन पन करारी मेलाओं के लिए पीगलो क्रीम का उप्योग करना recommended नहीं है इसलिए गरवती मेलाओं वोस्तन पन करारी मेलाओं को पीगलो क्रीम को लगाने से पहले डॉक्टर से प्रामस लेना चाहिए और डॉक्टर की सला के बिना गरवती मेलाओं वोस्तन पन करारी मेलाओं को पीगलो क्रीम को नहीं लगाना चाहिए इस वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, अगर आपका पीगलो करेम से रिलेटिड को किस नो तब कमेंट करके पूछ सकते हैं